Welcome to Unique Web School. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे आप लोग site kit by google जो प्लगइन होता है, गूगल का ऑफिशियल प्लगइन है, जो आप लोग वर्डप्रेस वेबसाइट के अंदर इंस्टॉल करके एक्टिव करके आप लोग वर्डप्रेस डैशबोर्ड के अंदर ही आपका डाटा देख सकते हो, गूगल Analytics के डाटा देख सकते हो, आपका जो वेबमास्टर टूल है उसका डाटा देख सकते हो, गूगल AdSense का डाटा देख सकते हो। अगर आपका AdSense अप्रूव है तो आप लोग गूगल AdSense का भी डाटा देख सकते हो और आपका जो साइट Speed है वो भी देख सकते हो और कैसा इम्प्रूवमेंट करना है आपका साइट के Speed में वो भी आप लोग आपका जो वर्डप्रेस डैशबोर्ड है उसमें ही देख सकते हो। आप लोग गूगल Analytics अलग से ओपन करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग आपका जो विजिट और Analytics आपका वर्डप्रेस डैशबोर्ड के अंदर ही कर सकते हो। ये गूगल का ऑफिशियल प्लगइन है, तो ये जो प्लगइन है इसको किस तरह से सेटअप करते हैं यही हम लोग इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं site kit by google ये जो प्लगइन है इसको किस तरह से इंस्टॉल करते हैं, एक्टिव करते हैं और सेटअप करते हैं। चलिए हम लोग हमारा जो वर्डप्रेस डैशबोर्ड है उसके अंदर आ जाते हैं। यहाँ पर हम लोग हमारा जो वर्डप्रेस डैशबोर्ड है इसके अंदर आ गया है। उसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर प्लगइन से हम लोग ऐड न्यू में क्लिक करते हैं और हमारा जो प्लगइन है उसको सबसे पहले सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद एक्टिव करेंगे, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर सर्च प्लगइन के अंदर यहाँ पर सर्च करते हैं site kit by google, ठीक है। यहाँ पर आपको ध्यान देना है site kit by google यही लिखकर आपको सर्च करना है। तो यहाँ पर गूगल का ऑफिशियल प्लगइन यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो site kit by Google, analytics, search console, AdSense and speed, ये सारा चीज़ें आप लोग चेक कर सकते हो आपका वर्डप्रेस के अंदर ही। और यहाँ पर देख सकते हो थ्री मिलियन एक्टिव हुआ है इस प्लगइन का और ये ऑफिशियली गूगल से आया है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो बाय गूगल, ठीक है। ये गूगल का ऑफिशियल प्लगइन है, इसको हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं। तो इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पर इंस्टॉल now button में क्लिक करते हैं और ये जो प्लगइन है ये हमारा यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद इसको हम लोग एक्टिव करेंगे, एक्टिव करने के बाद इसको सेटअप करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग वेट करते हैं इसको एक्टिव होने तक, उसके बाद हम लोग इसको सेटअप करेंगे, ठीक है। तो वेट करते हैं। ओके, हमारा जो प्लगइन है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। अभी हम लोग यहाँ पर एक्टिव बटन में क्लिक कर देते हैं और हमारा जो प्लगइन है उसको एक्टिव कर लेते हैं, ठीक है। एक्टिव करने के बाद हम लोग इसको जो सेटिंग होगा वो देखेंगे और कैसे आपको ये सारा चीज़ें सेटअप करना है स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाएंगे। आप लोग फॉलो कीजिए मेरा ये वीडियो को। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो प्लगइन है वो एक्टिव हो चुका है और यहाँ पर हमारा जो प्लगइन का यहाँ पर डाटा आएगा, हम लोग इसको सेटअप करेंगे। और यहाँ पर आप लोग मेनू बार में अगर देख सकेंगे, यहाँ पर डैशबोर्ड के।
अंडर यहाँ पर आप लोग देख सकते हो साइट किट, ठीक है, साइट किट लिखा आया है। तो ये जो मेनू है इसके अंदर आप लोग क्लिक कर सकते हो और हमारा जो प्लगइन है वो यहाँ पर आप लोग देख सकेंगे कि एक्टिव हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो site kit by google, तो ये प्लगइन हमारा एक्टिव हो चुका है। अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर साइट किट का डैशबोर्ड ओपन होगा। यहाँ पर यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे, साइट किट के डैशबोर्ड के अंदर हम लोग जाएंगे और हमारा जो ये सारा सेटिंग है गूगल से वो हम लोग कनेक्ट करेंगे। हम लोग क्या करने वाले हैं, हमारा जो गूगल Analytics है उसके साथ हमारा ये जो साइट किट है उसको कनेक्ट कर देंगे। गूगल वेब मास्टर टूल के साथ कनेक्ट करेंगे। अगर आपके वेबसाइट में AdSense अप्रूव है तो आप लोग AdSense के साथ भी इसको कनेक्ट कर सकते हो। ये गूगल का ऑफिशियल प्लगइन है, इसमें सिक्योरिटी का कोई खतरा नहीं है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इस बार कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो connect Google analytic part of your setup, ठीक है। तो यहाँ पर टिक मार देते हैं और यहाँ पर भी टिक मार दे सकते हो, यहाँ पर टिक मार देते हैं और यहाँ पर साइन इन विथ गूगल, ठीक है, यहाँ पर टिक मार क्लिक करना है। क्लिक करके आपका जो गूगल अकाउंट है जिसमें आपका जो साइट है वो सबमिटेड है उस ईमेल को आपको सिलेक्ट कर देना है। तो मैं इस ईमेल को सिलेक्ट कर देता हूँ क्योंकि इस ईमेल से मेरा जो साइट है वो कनेक्टेड है। और यहाँ पर बहुत सारा परमिशन आपको देना होगा। परमिशन देने के लिए यहाँ पर ऑल सिलेक्ट कर देना है, ऑल परमिशन देना है। घबराइएगा नहीं, ये गूगल का ऑफिशियल प्लगइन है, ये आपका कुछ भी नहीं करेगा, आपका वेबसाइट हैक होने का कोई भी चांस नहीं है क्योंकि ये गूगल का ऑफिशियल प्लगइन है। तो सारा चीज़ें ऑल में सिलेक्ट करके परमिशन देना है और यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक कर दिया हूँ और हमारा जो साइट है वो कनेक्टेड हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद हम लोग रिडायरेक्ट करके हमारा जो वेबसाइट है उसके अंदर लेकर जाएगा, ठीक है। तो हम लोग वेट करते हैं और आपको दिखाते हैं कैसे ये सारा प्रोसेस आपको करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो साइट है वो ऑलरेडी वेरीफाई है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो your already verify, क्योंकि हम लोग हमारा जो साइट है गूगल वेब मास्टर टूल में गूगल Analytics में ऑलरेडी सबमिट किया था, इसलिए यहाँ पर देखा रहा है ऑलरेडी वेरीफाई। तो हम लोग को ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं नेक्स्ट बटन में क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर हमारा जो सारा परमिशन वगैरह है आपको देना है हमारा गूगल डाटा का। तो यहाँ पर हम लोग अलाउ में क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर अलाउ में क्लिक करना है आपको अभी, ठीक है। अलाउ में क्लिक करने के बाद आ, आपका नेक्स्ट स्टेप में जाएगा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ऑलरेडी गूगल Search Console से कनेक्टेड है, ये भी हम लोगों को दिखा रहा है। तो हम लोग यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक करते हैं और यहाँ पर सेटअप गूगल Analytics यहाँ पर भी नेक्स्ट बटन में क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट बटन में हम लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारा जो वर्डप्रेस का डैशबोर्ड है उसमें हम लोगों को लेकर आएगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पर जो हमारा प्लगइन है उसका Analytics यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर देख सकते हो कनेक्ट सर्विस, तो हमारा जो सर्विस है वो यहाँ पर कनेक्ट हो रहा है। हम लोग वेट करते हैं थोड़ा सा।
हम लोग वेट करते हैं थोड़ा सा और यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हो हमारा अकाउंट नंबर यहाँ पर आ चुका है, हमारा अकाउंट नेम, तो ये हमारा अकाउंट नेम और यहाँ पर हमारा प्रॉपर्टी और यहाँ पर हमारा जो कोड है वो यहाँ पर दिया हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, कॉन्फ़िगरेशन Analytics में क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ और हमारा जो Analytics है वो यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। एडिशनल परमिशन रिक्वायरमेंट, हम लोगों का कुछ परमिशन एडिशनल परमिशन देना होगा, इसलिए यहाँ पर मैं प्रोसेस में क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। प्रोसेस में क्लिक करने के बाद हम लोग थोड़ा सा परमिशन देंगे यहाँ पर। तो हमारा जो ईमेल है उसको सिलेक्ट कर देते हैं। ईमेल को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर परमिशन देना है, ओके। यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक कर देते हैं और ये परमिशन देने, एडिशनल परमिशन ये देना है, ठीक है, गूगल Analytics का। और यहाँ पर हमारा सारा परमिशन आ गया है और हमारा गूगल Analytics से हमारा जो साइट है वो यहाँ पर कनेक्टेड हो चुका है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर रीलोड होगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो congrats on complete the setup for analytic. तो यहाँ पर ओके गेट it में क्लिक करते हैं, ओके यहाँ पर गेट it में क्लिक करते हैं। एट्टी फोर आवर्स के बाद हमारा जो डाटा है वो यहाँ पर शो करेगा, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। ट्रैफिक हमारा कितना आया है वो शो करेगा, हमारा कंटेंट यहाँ पर शो करेगा, हमारा जो साइट है उसका Speed यहाँ पर शो करेगा। और यहाँ पर मोनेटाइजेशन में अगर हम लोग क्लिक करते हैं तो हमारा जो साइट है वो मोनेटाइज नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर कनेक्ट करने का ऑप्शन दिखा रहा है। तो हम लोग अभी इसको कनेक्ट नहीं करने वाले हैं क्योंकि हमारा जो साइट है वो गूगल AdSense से मोनेटाइज नहीं है, ठीक है। और Speed में अगर हम लोग जाते हैं तो हमारा जो साइट की Speed है वो यहाँ पर हमारा डाटा दिखाएगा, ठीक है। तो डाटा देखने के लिए यहाँ पर वेट करना होगा, थोड़ा सा टाइम लेगा हमारा जो डाटा है उसको एनालिटिक करने में। और यहाँ पर अगर जब आप लोग आपका जो वेबसाइट है उसको मोनिटाइज करने के लिए अप्लाई करोगे तो आप लोग यहाँ पर सेटिंग में आकर आप लोग गूगल AdSense से कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सेटिंग में क्लिक कर दिया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सेटिंग में आ चुके हैं और यहाँ पर हम लोग क्या क्या सर्विस कनेक्टेड है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। Google search console, Google analytic और Pagespeed चेकर, ये तीनों सर्विस हमारा कनेक्टेड है। और यहाँ पर कनेक्ट मोर सर्विस में अगर आप लोग जाते हो तो यहाँ पर AdSense कनेक्ट करने का ऑप्शन है। तो आप लोग अगर AdSense मोनिटाइज है आपका वेबसाइट तो आप लोग डैशबोर्ड से ही आपका वेबसाइट का अर्निंग देख सकते हो, ठीक है। तो अभी हम लोग हमारी इस वेबसाइट में कोई भी AdSense कनेक्टेड नहीं है, इसलिए हम लोग AdSense सेटअप नहीं करेंगे। यहाँ पर कुछ परमिशन मांग रहा है तो हम लोग यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम लोग कुछ एडिशनल परमिशन यहाँ पर देते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकेंगे एडिशनल परमिशन देने के बाद हम लोग ये जो मैसेज है ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ पर हम लोग हमारा जो ईमेल है वो यहाँ पर सिलेक्ट कर देते हैं। ये हमारा ईमेल है, इसको सिलेक्ट कर देते हैं। और यहाँ पर हम लोग कुछ परमिशन यहाँ पर आपको डालना है, ठीक है, परमिशन देना है। और ये परमिशन वगैरह है तो हम लोग यहाँ पर कंटिन्यू में क्लिक कर देते हैं और हमारा जो परमिशन है, एडिशनल परमिशन है, वो यहाँ पर अप्रूव हो जाएगा। और यहाँ पर हमारा जो मैसेज शो कर रहा है वो मैसेज अभी नहीं शो करेगा, ठीक है। और यहाँ पर हमारा जो परमिशन वगैरह है वो सब कुछ क्लियर हो गया है और यहाँ पर कुछ भी मैसेज शो नहीं कर रहा है। अगर हम लोग डैशबोर्ड के अंदर जाते हैं तो हमारा जो डाटा है वो हम लोग यहाँ पर देख सकेंगे। यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो डाटा है वो हम लोग यहाँ पर देख सकेंगे। इसको हम लोग क्लोज कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारा जो डाटा है, ट्रैफिक का डाटा है, वो यहाँ पर दिखाएगा। यहाँ पर कंटेंट दिखाएगा हमारा क्या क्या कंटेंट है, कुछ कंटेंट में हम लोगों को क्लिक हुआ है, कौन सा कीवर्ड में यहाँ पर क्लिक हुआ है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इम्प्रेशन कितना हुआ है, टोटल क्लिक कितना हुआ है, वो सारा चीज़ें हम लोग यहाँ पर देख सकेंगे। और यहाँ पर हमारा जो साइट का विजिट और एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर दिखाएगा। और यहाँ पर गूगल AdSense से कनेक्ट करने का ऑप्शन है, ठीक है। इसी तरह से आपका जो साइट की है वो आप लोग आपको वेबसाइट में सेटअप कर सकते हो। I hope इस वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारा जो unique web school YouTube channel है इसको सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिए। Thanks.